तो यार सबसे पहले तो मेरे साथ सीन हो गया, ये वीडियो दूसरी बार शूट कर रहा हूँ मैं, क्या ही कर सकते हैं, कैमरा ऑफ हो गया था, देखा नहीं मैंने यार। चलो शुरू से स्टार्ट करते हैं। Hey guys, welcome back my video. So finally मेरे भाई वो टाइम आ ही गया जिसका हम सबको बेसब्री से इंतजार था। मेरे साथ साथ सभी Harry potter फैन के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो गुरु Harry potter की सीरीज reboot हो रही है। तो अभी तक किसी ने Harry potter की सीरीज नहीं देखी तो सबसे पहले गुरु जाके देखो उसे, बवाल है वो अपने में। और जो ये सोचता है कि वो बच्चों वाली फिल्म है, तो मेरे भाई वो बच्चों वाली फिल्म है, मगर जब तुम उसे देखने लगोगे तो बच्चों वाली फिल्म कब तुम्हारा दिल जीत लेगी और बड़ों वाली बन जाएगी तुम्हें पता भी नहीं लगेगा। जो भी मेरे साथ साथ Harry potter का फैन है वो समझ तो गया ही होगा कि कितनी खुशखबरी वाली बात है हम सबके लिए। तो चलो इस पर थोड़ी सी वार्तालाप करते हैं। तो भाई Harry potter की सीरीज hbo max पर आने वाली है। jk rowling, इनका नाम तो आप सभी ने सुना होगा। अगर आपको इनके बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, ये वही है जिनकी वजह से आज हमें Harry potter और फैंटास्टिक बीस्ट जैसी मूवीज देखने को मिली है। jk rowling एक ब्रिटिश बुक लेखक है जिसने Harry potter और फैंटास्टिक बीस्ट जैसी बुक लिखी है। तो मेरे भाई Harry potter की जो न्यू सीरीज है उसके टेन पार्ट्स आएंगे और ये सीरीज हमको देखने को मिल सकती है दो हज़ार पच्चीस या दो हज़ार छब्बीस में। Albus Dumbledore यानी माइकल गैम्बन, डम्बलडोर सिर्फ एक नाम नहीं है मेरे भाई, डम्बलडोर के बिना आप Harry potter की सीरीज को इमेजिन ही नहीं कर सकते हो। अभी तक आपने Albus Dumbledore यंग वर्जन नहीं देखा तो सबसे पहले जाके देखो गुरु, बवाल था वो। Fantastic Beast Secret of Dumbledore, Jude Law ने क्या काम करा है उसके अंदर। मैं तो भाई की परफॉर्मेंस का फैन हो गया, इतनी खूबसूरती के साथ उन्होंने Albus Dumbledore के किरदार को निभाया है। सच में मैं तो कंफ्यूज हो गया था कि भाई ये रियल में तो नहीं है। तो Harry potter की न्यू सीरीज में Albus Dumbledore का रोल प्ले करने वाले हैं माइकल केन। अगर आपको इनके बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, मैंने माइकल केन की बहुत सारी मूवीज देखी है और सच में गुरु मुझे इनके काम पे बिल्कुल भी शक नहीं है। इसके हाथ में छड़ी दे दो, लड़वाओ यार इनको किसी से, मुझे देखना है। आप सभी को पता ही होगा कि Harry potter का रोल प्ले कर रहा था डैनियल रेडक्लिफ ने और अब Harry potter का रोल प्ले करने वाले chris pratt. हाँ ये वही बंदा है गुरु जिसने एक लड़की के चक्कर में पूरे यूनिवर्स के एल लगवा दिए थे। हाँ सही समझे, गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी वाले स्टार लॉर्ड। बाकी भाई की परफॉर्मेंस पे भी मुझे कोई शक नहीं है। Harry potter के रोल को ये कैसे अडेप्ट कर पाते हैं ये तो देखना है मेरे को। Hermione Granger यानी एमा वॉटसन, इनको कौन नहीं जानता यार, बवाल है ये खुद में। अभी तक जिसने भी Harry potter की सीरीज देखी होगी सबको यही लगता होगा कि यही लड़की बनेगी Harry potter की गर्लफ्रेंड, मगर गुरु ऐसा होता कुछ नहीं है। Harry potter जैसी सीरीज हमको सिखाती है कि एक लड़का और एक लड़की अच्छे दोस्त भी बन सकते हैं और ऐसे दोस्त गुरु हर किसी को नहीं मिलते। तो Hermione Granger का रोल इस सीरीज में प्ले करने वाली है dua lipa. गुरु मैं इनको पर्सनली नहीं जानता, मगर बस इतना ही पता लगा है कि अल्बेनियन सिंगर है। अब वो कैसे गाते हैं मुझे नहीं पता, मगर अपने को करने क्या है यार, सुंदर है काफी है। Ron Weasley यानी रूपर्ट ग्रिंट, ये वही बंदा है गुरु जिसके प्यार में Hermione Granger बावली थी। इस मासूम से दिखने वाले चेहरे में मत जाना क्योंकि ये कोई नॉर्मल बंदा नहीं है जो Hermione Granger को अपना दीवाना बना सकता है। वो कोई नॉर्मल इंसान कैसे हो सकता है मेरे भाई? भाई से क्लास तो लेनी पड़ेगी थोड़ी सी अगर मिलना हुआ तो। तो Ron Weasley यानी रूपर्ट ग्रिंट का रोल प्ले करने वाली है रीबा मैकिंटायर। यार मैं सच में थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ इनके रोल के ऊपर, क्योंकि यार Ron Weasley एक मेल कैरेक्टर था और ये फीमेल कैरेक्टर है, अब कैसे निभाएंगे ये इसको। जेनी वीजली यानी बॉनी राइट, तो Harry potter की इस सीरीज में जेनी वीजली का रोल प्ले करने वाली है ice spice. यस गुरु, ये कोई गेम नहीं है, नाम है, और ये जो नाम है किसी हाइड एंड सीक खेलने वाले बंदे ने रखा होगा, क्योंकि नॉर्मल बंदे के दिमाग में कहाँ आते हैं यार ये बातें। तो ice spice एक फीमेल रैपर है, आप लोग इनको फीमेल एमसी स्टैन भी बोल सकते हो, बिल्कुल सेम है भाई, नो चेंजेस। गुरु बंदे ने वन साइड प्यार करा था Harry potter से, ये तो सिर्फ वही जानती है। तो जेनी वीजली के कैरेक्टर को कैसे निभाती हैं ये तो देखने के बाद ही पता लगेगा। बस जेनी वीजली के कैरेक्टर का कबाड़ा मत कर देना यार, मुझे दिल से पसंद है। Rubeus Hagrid यानी रोबी कोल्ट्रेन, हमारा सबका फेवरेट। रूबियस हैग्रिड के काम पर कोई सवाल ही नहीं है मेरे भाई, क्योंकि जब Harry potter मटर के दाने जितना था तब से हैग्रिड Harry potter को प्यार करता है। तो मेरे भाई कुर्सियों की पेटी बांध लो, क्योंकि रूबियस हैग्रिड का रोल प्ले करने वाले हैं अब हमारे christian bale. यस गुरु, फिर से आ रहे हैं तबाही मचाने, क्योंकि जब इस आदमी ने बैटमैन का किरदार निभाया था तो गुरु दुनिया को पागल कर दिया था। भाई ने थोर लव एंड थंडर को अकेले संभाला है, वरना बाकी सब तो निमट चुके थे। इसलिए christian bale के परफॉर्मेंस पर हमें कोई शक नहीं है और होना भी नहीं चाहिए, वरना ये आदमी घर में घुस के मारेगा। तो Fred and George, Fred and George का रोल प्ले करने वाले हैं प्रिंस हैरी। वैसे भाई मैं पर्सनली इनको नहीं जानता, बाकी देखते हैं, कुछ नहीं हुआ तो एक्सपीरियंस होगा। और हमारे लास्ट not the least, जिनका हम लोग नाम नहीं ले सकते, lord voldemort यानी राल्फ फिन्स। भाई इनके काम पे सवाल उठाना यानी खुद पे सवाल उठाना है। जिसने भी Harry potter की सीरीज देखी है उसको ये पता ही होगा कि राल्फ फाइन्स ने कितनी खूबसूरती के साथ lord voldemort का कैरेक्टर को निभाया है। तो गुरु शक नहीं, तारीफ करनी चाहिए हमको इनकी। तो Harry potter की इस सीरीज में lord voldemort का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं vin diesel. हाँ भाई vin diesel, गुरु ये वही है जिसने fast and the furious की सीरीज को अभी तक खत्म नहीं होने दिया। vin diesel पर lord voldemort का कैरेक्टर जचने वाला है मेरे भाई। मैं lord voldemort के कैरेक्टर में जरूर देखना चाहूंगा vin diesel को। तो मेरे भाई इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और केजीएफ के ऊपर एक वीडियो आने वाली है, तो मिलते हैं।